Hello students, welcome back to my channel, your channel PUNEET SIR KI PATHSHALA। और आज हम बात करने वाले हैं क्लास नाइन्थ की, जिसमें हम करेंगे चैप्टर नंबर 4। क्या करने वाले हैं? चैप्टर नंबर 4 की एक्सरसाइज 4.3 के दो क्वेश्चंस, क्वेश्चन नंबर 2 और क्वेश्चन नंबर 3। और हाँ, क्लास टेंथ की सीरीज शुरू करने जा रहा हूं। बहुत पहले से वीडियोस बना दिए थे, अब धीरे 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 अपलोड शुरू हो जाएंगे। तो जो भी क्लास टेंथ के बच्चे हैं उनके लिए मैं एग्जाम्स में, टर्म 1 के जो भी एग्जाम्स होंगे, अभी जो आपके स्कूल के लोकल एग्जाम्स होंगे, फाइनल बोर्ड की बात नहीं कर रहा हूं, उनके लिए मैं कुछ वीडियोस लेके आऊंगा आपके लिए मैथ के लिए। तो बिना देरी किए ये वाला लेक्चर शुरू करते हैं। तो देखो मेरे प्यारे बच्चों, हमारे पास जो पहला क्वेश्चन है वो है give the equation of two lines. हमें दो लाइन की इक्वेशंस देनी है जो कि किससे पास कर रही हूं, पास कर रही हूं टू कॉमा फोर्टीन से। किससे पास कर रही हूं? Two comma fourteen. How many more such lines are there and why. तो सबसे पहले तो हमें इक्वेशन ऑफ लाइन बनानी है, जिसमें ये एक पॉइंट है, ये क्या है हमारे पास, एक पॉइंट है। तो अगर देखा जाए तो अगर ये हमारे पास एक पॉइंट है जो कि ग्राफ पर है, जहां पर x की वैल्यू कितनी है 2 और y की वैल्यू मेरे प्यारे बच्चों कितनी है 14। तो x और y का जो रिलेशन है वो कितना है, सोचो x और y का रिलेशन क्या है, x और y का रिलेशन क्या है, 7 गुना है। x जो है वो 7 टाइम्स कम है एज कंपेयर टू y। अगर देखा जाए, अगर x 2 है तो y two into sorry seven into x होना चाहिए, सेवन इंटू एक्स। अगर x की वैल्यू 2 है तो ये क्या हो जाएगा, सेवन इंटू एक्स हो जाएगा। x की वैल्यू 2 हो गई तो कितनी हो जाएगी, सेवन इंटू टू कितना हो गया, 14। इसका मतलब जो x और y का रिलेशन है वो यहां कितना दिख रहा है, यहां दिख रहा है मुझे 7 टाइम्स। क्या y will be 7 times of x, क्या होगा, y will be 7 times of x, क्या होगा, y will be 7 times of x। और बेटा <laughs> ये पहली इक्वेशन आपको मिल गई, क्या है, y will be 7 times of x, therefore 7x minus y is equal to 0। अब यहां पर इन दोनों वैल्यूज को पुट कर दोगे ना तो मैं गारंटी दे रहा हूं कि तुम्हें कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी इस क्वेश्चन को सॉल्व करने में। तो पहली इक्वेशन हमारे पास क्या आ गई, सेवन एक्स माइनस वाई बराबर 0। ठीक है, अब मान लीजिए आपको y लेके आना है, तो y कितना लेके आना है, 14 लेके आना है ना, y कितना लेके आना है, 14 लेके आना है। और x की वैल्यू कितनी दे रखी है, 2। मैं अभी इक्वेशन बनाना सिखा रहा हूं आपको। x की वैल्यू कितनी दे रखी है, 2, तो 2 में 3 मल्टीप्लाई कर दो, टू में थ्री मल्टीप्लाई कर दो। अभी यहां पर x और यहां पर y है, दिमाग में रखना है, x है और y है। टू में थ्री मल्टीप्लाई किया तो कितना आया, टू में थ्री मल्टीप्लाई किया तो आया सिक्स। अब सिक्स में ऐसा क्या नंबर जोड़ूं कि y आ जाए, यानी फोर्टीन आ जाए। तो सिक्स में एट प्लस कर दो तो कितना आ जाएगा, फोर्टीन। अब जहां टू था वहां x लिख दो और जहां फोर्टीन था वहां लिख दो y, तो आ जाएगा थ्री एक्स प्लस एट बराबर y, यानी थ्री एक्स माइनस वाई बराबर एट, और मेरे सॉरी माइनस एट। और मेरे प्यारे बच्चों ये भी एक इक्वेशन बन गई, कौन सी, linear equation in two variable की। आप कितनी अनलिमिटेड इक्वेशन बना सकते हो। देखो ये हो गया x और ये हो गया y। अब इसमें आपका जो मनपसंद है नंबर वो बना दो। मैंने कहा फाइव मल्टीप्लाई किया, मैंने कर दिया फाइव मल्टीप्लाई। मैंने जब फाइव मल्टीप्लाई किया तो टेन बना। अब टेन में ऐसा क्या ऐड कर दूं कि फोर्टीन आ जाए, तो फोर ऐड कर दिया, यानी फाइव एक्स प्लस फोर बराबर वाई। ये भी एक linear equation in two variable बन गई। तो यहां पर मैं अनलिमिटेड नंबर ऑफ इक्वेशंस बना सकता हूं। क्यों? क्योंकि एक ग्राफ पर एक पॉइंट पर, एक ग्राफ पर एक पॉइंट पर से इनफाइनाइट मैनी इक्वेशंस पास हो सकती हैं, इनफाइनाइट मैनी इक्वेशंस पास हो सकती हैं, इनफाइनाइट मैनी इक्वेशंस पास हो सकती हैं। इसीलिए मैं इनफाइनाइट नंबर ऑफ इक्वेशंस बना सकता हूं। तो ये मेरा हो गया पहला सवाल। क्यों बना सकता हूं? क्योंकि एक ही पॉइंट से इनफाइनाइट वैल्यूज कर सकती हैं। और ये हो गई पहली इक्वेशन, ये हो गई दूसरी इक्वेशन, सर ये हो गई, और ये हो गई तीसरी इक्वेशन। आप इनफाइनाइट निकाल सकते हो। आपसे पूछा है दो, उसने पूछा ना give the equation of two lines, तो टू लाइंस की इक्वेशन मैंने बना दी जो किससे पास हो रही है, टू कॉमा फोर्टीन से। समझ में आया? अब चेक करने के लिए आप इन किसी भी इक्वेशन में, इस इक्वेशन में आप एक काम करो, एक्स और वाई की वैल्यू पुट कर दो। तो five into x plus four is equal to fourteen, तो फाइव टू टेन प्लस फोर कितना हो गया फोर्टीन, टेन प्लस फोर यानी फोर्टीन बराबर फोर्टीन, यानी L H S equal to R H S. Hence this equation is satisfying this point. ये सॉल्यूशन है, ये सॉल्यूशन को इस इक्वेशन को सेटिस्फाई, ये सॉल्यूशन इस इक्वेशन को सेटिस्फाई कर रहा है। ठीक है, चलिए अगला, अगला सवाल भी अब अच्छा सवाल है। उसने बोला भाई find the value of a, a की वैल्यू निकालनी है। अगर ये इक्वेशन है, हमने कहा भाई ये इक्वेशन, इक्वेशन क्या है, इक्वेशन इज थ्री वाई बराबर a x plus seven, three y बराबर ए एक्स प्लस सेवन, जिसमें जो सॉल्यूशन है अगर पॉइंट से पास हो रही है, अगर थ्री कॉमा फोर से पास हो रही है, मतलब लाई कर रहा है ये पॉइंट, मतलब ये एक्स और ये वाई, ये दोनों ही इस इक्वेशन के सोल्यूशन हैं, तो पुट कर दो, यानी सेटिस्फाई करेगा। तो थ्री इंटू वाई की वैल्यू कितनी है, four is equal to a into three, x की वैल्यू थ्री प्लस सेवन, तो जाएगा थ्री फोर द ट्वेल्व बराबर थ्री ए plus seven, seven इधर जाया तो ट्वेल्व माइनस सेवन बराबर थ्री ए, थ्री ए बराबर फाइव, ए की वैल्यू हो जाएगी फाइव बाई थ्री। एक बार और करके देख लो, बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं। क्वेश्चन था कि भाई साहब हमारे पास इक्वेशन है three y is equal to A x plus seven, A की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। अगर इस इक्वेशन से ये पॉइंट पास हो रहा है, या मैं कहूं ये इक्वेशन इस पॉइंट से पास हो रही है, इसका मतलब ये जो पॉइंट है वो इस इक्वेशन का क्या है, सोल्यूशन है। सोल्यूशन है मतलब पुट करो तो x की वैल्यू थ्री पुट करो, मैंने यहां y की वैल्यू पुट कर दी थी क्या थ्री, नहीं सही है। तो देखो थ्री पुट करो, थ्री इंटू वाई की वैल्यू कितनी है, y की वैल्यू फोर है, y की वैल्यू कितनी है फोर, और x की वैल्यू कितनी है, x की वैल्यू, x की वैल्यू है थ्री, तो three into sorry a into three, तो a into three plus seven, तो ये कितना हो जाएगा फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व माइनस सेवन बराबर थ्री ए, थ्री ए बराबर फाइव और ए बराबर फाइव बाई थ्री। बिल्कुल सही जवाब। और ये दो सवाल हम खत्म कर रहे हैं और इसी के साथ ये लेक्चर मैं यहीं समाप्त करूंगा। आई होप आपको लेक्चर समझ में आया। लेक्चर समझ में आया तो पसंद आया, पसंद आया तो लाइक कर दो, चैनल में नए हो तो सब्सक्राइब कर दो। और भी बहुत सारे वीडियोस आने वाले हैं क्लास टेंथ के बच्चों के लिए, मैं बिल्कुल सीरीज लेके आने वाला हूं मैथ की, और धड़ल्ले से वीडियोस डलेंगे बिल्कुल एक दिन में दो दो, दो वीडियोस के लिए भी रेडी रहना। एक दिन में दो दो वीडियोस या तीन तीन वीडियोस, मतलब class ninth tenth, ninth tenth के दो वीडियो तीन वीडियो मैं बिल्कुल डालने वाला हूं। आपके एग्जाम आने वाले हैं, मैं बिल्कुल चिंता कर रहा हूं आप लोगों के एग्जाम की। तब तक के लिए पढ़ते रहो, बढ़ते रहो, देखते रहो PUNEET Sir Ki Pathshala। जय हिंद।